हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ आपका होस्ट और दोस्त Abhinav Jain. स्वागत करता हूँ आपका अपने यूट्यूब चैनल ट्रू इंजीनियर्स पर। फिर से हाजिर हूँ आपके सामने एक नई वीडियो लेकर के। दोस्तों, पिछली वीडियो में हमने जाना था boiler के टाइप्स और उनका सिलेक्शन के बारे में, और उसी वीडियो में मैंने आपको बताया था कि अगली वीडियो में लेके आऊँगा आपके लिए fire tube boilers and water tube boilers के लिए। तो उसी वीडियो को लेके आया हूँ आपके लिए आज। तो वीडियो शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट करता हूं कि वीडियो को Like करें, comment करें, शेयर करें, और हाँ, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर subscribe करें और साथ साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं, जिससे आने वाले सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको समय से मिलते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की video fire tube and water tube boilers. तो थोड़ा सा पहले रिकैप मार्क कर लेते हैं कि boiler क्या होता है। तो what is a boiler? Boiler एक एपरेटस है जिससे स्टीम प्रोड्यूस होती है, जो फ्यूल के कंबशन से थर्मल एनर्जी यानी कि हीट प्रोड्यूस होती है, उसको यूटिलाइज करके हम स्टीम जनरेट करते हैं, वो भी एक डिजायर्ड टेम्परेचर पर और प्रेशर पर। जो ये स्टीम प्रोड्यूस होती है इसको पावर प्लांट्स में, इलेक्ट्रिसिटी प्रोडक्शन में, रेसिडेंशियल और इंडस्ट्रियल बिल्डिंग्स को हीटअप करने में, और बहुत सारी इंडस्ट्रीज जैसे टेक्सटाइल इंडस्ट्री, शुगर मिल्स हैं, केमिकल इंडस्ट्रीज में बहुत सारी प्रोसेसेस में ये स्टीम यूज की जाती है। रिलेटिव पोजीशन के आधार पर या रिलेटिव हॉट गैसेस और वाटर की रिलेटिव पोजीशन के आधार पर boiler को Fire Tube Boiler और Water Tube Boilers में डिवाइड किया जाता है। Fire Tube Boilers वो boiler होते, होते हैं जिनमें हॉट गैसेस ट्यूब के अंदर फ्लो करती है और वाटर उन ट्यूब्स को सराउंड करता है, उनके चारों तरफ होता है। जैसे लैंकशायर boiler है, कोकरन boiler है, इसके एग्जाम्पल्स हैं। Water Tube Boiler में इसकी रिवर्स फेनोमेना होती है, वाटर ट्यूब के अंदर होता है और जो हॉट गैसेस होती हैं वो उसके चारों तरफ घूमती हैं। Babcock Wilcox and Stirling boiler इसके एग्जाम्पल्स हैं। तो चलिए जानते हैं पहले Fire Tube Boiler के बारे में, थोड़ा डिटेल स्टडी करते हैं। Fire Tube Boiler एक सबसे बेसिक टाइप का boiler है और इसका डिजाइन भी बहुत पुराना है। ये एटीन सेंचुरी में बहुत पॉपुलर हुआ करता था और स्टीम लोकोमोटिव इंजन्स में स्टीम प्रोडक्शन करने के लिए ये यूज किया जाता था। यानी कि जो लोकोमोटिव इंजन अठारहवीं सेंचुरी में चलते थे उनमें स्टीम प्रोडक्शन के लिए Fire Tube Boiler का प्रोडक्शन या यूज किया जाता था। Fire Tube Boiler में फ्यूल एक फर्नेस में बर्न होता है, हॉट गैसेस जो प्रोड्यूस होती हैं वो फायर ट्यूब्स में पास होती हैं।
ये जो फायर ट्यूब्स होती हैं, ये एक मेन वेसल या शेल के अंदर वाटर में इमर्स होती हैं, या ये कह लीजिए कि वाटर जो है इन फायर ट्यूब्स के चारों तरफ़ होता है। अब जैसे जैसे ये हॉट गैसेस ट्यूब में से पास होती हैं तो क्या होता है, पहले इन फायर ट्यूब्स जो ये हॉट गैसेस होती हैं, ये ट्यूब को हीटअप करती हैं, ठीक है? यानी कि ट्यूब की सतह पूरी गर्म हो गई। अब जब ट्यूब की सतह पूरी गर्म हो जाएगी तो उस सतह से जो पानी लगेगा, जो वाटर होगा, वो गर्म होगा। यानी कि हीट ट्रांसफ़र कैसे हुआ? गैसेस से ट्यूब्स को, ट्यूब से वाटर को। यानी कि जो हीट एनर्जी होती है गैसेस की, वो धीरे धीरे वाटर को ट्रांसफ़र होने शुरू हो गई, जिस कारण से स्टीम जनरेशन शुरू हो जाता है। और जो स्टीम जनरेट होती है, वो जो वाटर होता है उसके ऊपर आनी शुरू हो जाती है। और कहाँ आती है? उसी वेसल में। वाटर, क्योंकि स्टीम कन्वर्ट होती जाएगी तो वाटर का लेवल कम होता जाएगा और स्टीम उसके ऊपर आती जाएगी। इसके बाद जो स्टीम प्रोडक्शन होता है, उस स्टीम को हम बाहर निकाल लेते हैं स्टीम आउटलेट से। और जो वाटर की फीडिंग होती है, वाटर धीरे धीरे कम होता जाता है तो वाटर की फीडिंग भी करानी होती है स्टीम प्रोडक्शन के लिए। तो जो वाटर की फीडिंग होती है वो फीड वाटर इनलेट के थ्रू हम उसमें देते हैं, क्योंकि स्टीम और वाटर दोनों एक ही वेसल में होते हैं इसमें, तो बहुत हाई प्रेशर स्टीम प्रोड्यूस करना इसमें पॉसिबल नहीं हो पाता। जो जनरल प्रेशर होता है स्टीम का वो 17.5 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर होता है, और कैपेसिटी जो होती है इसकी वो 9 metric ton of steam per hour के आसपास होती है। जनरल कैपेसिटी की बात कर रहा हूं मैं। Fire Tube Boiler में जो boiler का जो मेन वेसल होता है वो हमेशा प्रेशर में रहता है। अगर ये वेसल बर्स्ट हो गया तो बहुत बड़ा एक्सीडेंट इंडस्ट्री में हो सकता है। तो ये एक बहुत बड़ी डिसएडवांटेज है Fire Tube Boiler की। डायग्राम देख लेते हैं। देखिए हॉट गैसेस बर्न हो रही है, वहाँ से जो फ्लू गैसेस प्रोड्यूस होंगी वो ट्यूब्स में फ्लो करेंगी। इन ट्यूब्स के चारों तरफ क्या होगा, वाटर सर्कुलेट हो रहा होगा। वाटर से ये जो फ्लू गैसेस है वाटर को अपनी हीट ट्रांसफर करेंगी, स्टीम प्रोडक्शन होगी, ऊपर स्टीम आउटलेट से हमारी स्टीम निकल जाएगी। और जो फ्लू गैसेस है वो हॉट गैसेस है वो आउटलेट से वो अलग से वो बाहर निकल जाएँगी। तो ये बेसिक प्रिंसिपल है हमारा Fire Tube Boiler का। फर्नेस की लोकेशन के हिसाब से Fire Tube Boiler दो तरह के हैं, होते हैं external furnace and internal furnace, और इनके भी सब टाइप्स हैं। एक्सटर्नल फर्नेस जो बॉयलर्स होते हैं वो तीन तरह के हैं, horizontal return tubular fire tube boiler, short fire box and compact fire tube boiler. तो ये तीन तरह के external furnace fire tube boilers हो जाते हैं। और internal furnace fire tube boiler दो तरह के होते हैं, horizontal tubular boiler and vertical tubular fire tube boiler. तो ये हमने Fire Tube Boiler के का क्लासिफिकेशन पढ़ा। अब जान लेते हैं इनके advantages क्या है और disadvantages क्या है, इनकी फायदे क्या है और नुकसान क्या है।
Advantages की बात करते हैं तो कंस्ट्रक्शन बहुत कॉम्पैक्ट है, इजी कंस्ट्रक्शन है, बताया कि सिंपल डिजाइन होता है इनका। स्टीम की डिमांड में कोई फ्लक्चुएशन होती है तो उसको आसानी से हम मेंटेन कर सकते हैं, उसको आसानी से हम कम ज्यादा कर सकते हैं। Water Tube Boiler से चीप होते हैं, सस्ते होते हैं, और इनको हम ऑयल, गैस या सॉलिड फ्यूल्स, यानी कि liquid fuel, solid fuel, gases fuel, किसी से भी हम ऑपरेट कर सकते हैं। Disadvantages क्या है? वाटर का लेवल इसमें ज्यादा होता है तो स्टीम प्रेशर को जो टाइम चाहिए जनरेट होने के लिए, राइज करने के लिए, वो बहुत ज्यादा होता है। कैपेसिटी कम होती है इनकी। आउटपुट स्टीम प्रेशर ज्यादा नहीं हो पाता क्योंकि वाटर और जो स्टीम होती है वो जनरली एक ही वेसल में होती है। एक डिसएडवांटेज और ये है कि जो स्टीम हमें मिलती है वो ड्राई नहीं होती, क्योंकि वाटर और स्टीम एक ही वेसल में होती है तो स्टीम भी ड्राई नहीं होती। और जो एक, एक सबसे बड़ी डिसएडवांटेज है, क्योंकि बताया था मैंने कि जो स्टीम ड्रम होता है, जो मेन ड्रम होता है वो हमेशा प्रेशर में रहता है, तो वहां पर एक्सप्लोजन के चांसेस हमेशा रहते हैं, जिससे सीवियर एक्सीडेंट हमारा हो सकता है Fire Tube Boiler में। इसके बाद आ जाता है हमारा Water Tube Boiler. Water Tube Boiler Fire Tube Boiler का रिवर्स है। इसमें वाटर ट्यूब्स के अंदर फ्लो होता है और हॉट, हॉट गैसेस उसको सराउंड करती हैं। Water Tube Boiler is a type of boiler in which water circulates in tubes heated externally by fire. Fuel burned in furnace creates hot gases which heats up the water vapor generating tubes. अब जो ही फ्यूल को जलाने से जो हमारी हॉट गैसेस प्रोड्यूस हो रही हैं वो ट्यूब्स के अंदर ना जाकर के शेल में जाती हैं और ट्यूब्स को हीटअप करती है बाहर से। उसके अंदर जो वाटर होता है वो से वो हीटअप होता है। ये जो हॉट वाटर होता है वो स्टीम ड्रम में जाता है, जहां पर इससे सैचुरेटेड वेपर जो होते हैं वो ड्रम से निकाल ली जाती है। और कुछ जगह पर जो स्टीम होती है वो फर्नेस में आती है और वहां पर सुपर हीटर से उसको हीट किया जाता है। तो डिपेंड करता है कि हमें सुपर हीटेड स्टीम चाहिए, नॉर्मल स्टीम चाहिए। नॉर्मल स्टीम चाहिए तो हम ऊपर ड्रम से निकाल लेते हैं, और अगर सुपर हीटेड स्टीम चाहिए तो स्टीम को हम वापस फर्नेस में भेजेंगे जहां पर उसको टेम्परेचर बढ़ाकर सुपर हीट किया जाएगा। ये बेसिक डिजाइन है हमारा Water Tube Boiler का। हॉट गैसेस प्रोड्यूस हो रही है फर्नेस में, ट्यूब्स में वाटर प्रोड्यूस हो रहा है, तो ये हॉट गैसेस वाटर को हीट कर रही हैं और स्टीम आउटलेट हमारी ऊपर से निकल रही है, हॉट गैसेस अलग से निकल जाती है हमारी। तो ये बेसिक डिजाइन है steam tube boiler, Water Tube Boiler का। इसके टाइप्स देख लेते हैं। ये तीन तरह का होता है, horizontal straight tube boiler, bent tube boiler और साइक्लोन फायर्ड boiler. जो हॉरिजॉन्टल boiler होता है ये भी दो तरह का है हमारा, लॉन्गिट्यूडनल ड्रम boiler और क्रॉस ड्रम boiler. और बेंट ट्यूब boiler वो चार तरह का है, two drum, three drum, low head three drum और फोर ड्रम बेंट boiler. तो ये क्लासिफिकेशन है Water Tube Boiler का।
इसके advantages क्या हैं? इसकी बहुत सारे advantages हैं जिस वजह से ये बड़े बड़े थर्मल पावर प्लांट्स में यूज होता है। एक तो हीटिंग सरफेस ज़्यादा होता है क्योंकि वाटर की ट्यूब्स हम ज़्यादा लगा सकते हैं, तो जितनी ज़्यादा Water Tubes होंगी स्टीम उतनी ज़्यादा मिलेगी हमें। इसमें कन्वेक्शनल फ्लो होता है, तो वाटर का जो मूवमेंट होता है वो Fire Tube Boiler से ज़्यादा तेज होता है, जिससे रेट ऑफ हीट ट्रांसफर ज़्यादा होता है और एफिशिएंसी भी ज़्यादा होती है as compare to Fire Tube Boilers. High pressure इसमें जनरेट कर सकते हैं 140 केजी पर सेंटीमीटर के स्क्वायर, केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर तक का प्रेशर हम इससे जनरेट कर सकते हैं। तो ये advantages हैं fire tube Water Tube Boiler की ओवर Fire Tube Boiler. दोस्तों उम्मीद करता हूं इतना आपको समझ में आया होगा कि Fire Tube Boiler और Water Tube Boiler में क्या अंतर होता है और क्या-क्या इनके फायदे नुकसान है। तो वीडियो को Like करें, comment करें, शेयर करें। अगर कोई डाउट है तो आप मुझे comment बॉक्स में लिख सकते हैं, आपका डाउट कोशिश क्लियर कर दूंगा।